नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष। आपको 15 अगस्त की ढेर सारी शुभकामनाएं। पूरे देश में मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड को लेकर चर्चा और बहस हो रही है। सब लोग दुखी हैं, मर्माहत हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या जो राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है उससे हमारी बेटियों की सुरक्षा सुनिश्चित हो पाएगी? इंतजार करो और देखो, सत्ता का यह पुराना रवैया रहा है। समय गुजरने के साथ घाव और पीड़ा कम हो जाती है, लोग थक जाते हैं और समय बड़ी दवा है हर पीड़ा की, हर बीमारी की। राजनीतिक रणनीतियां मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड के विरोध प्रदर्शनों से कमजोर पड़ी है, लेकिन मुजफ्फरपुर के बाद बिहार के दूसरे जिलों सहित झारखंड, उत्तरप्रदेश से जो खबरें आ रही हैं उनसे तो यह सच्चाई सामने आ गई है कि इन सबके तह में स्त्री के सुरक्षा के अनंत प्रश्न हैं। इसलिए राज्य सत्ता ने भले ही देर कर दी है, पर अब हम भारत के लोग जो इस देश को अपना मानते हैं, अपनी मां मानते हैं, देर नहीं करनी चाहिए। राज्य सत्ता को संचालित, नियंत्रित और नियमित करने वाले नेताओं को शायद अब भी समझ में नहीं आता कि बयान देने और सफाई देने में बहुत फर्क होता है। मुजफ्फरपुर की बेटियों की चीख patna में बैठे सत्ता के शीर्ष पर प्रभुओं तक देर से पहुंची। अपनी सुरक्षा और सम्मान के लिए बिहार की हजारों बेटियों ने उस चीख को स्वर देकर प्रार्थना बनाया और वह patna से लेकर दिल्ली तक देश के कई राज्यों में पहुंच गई। मुजफ्फरपुर की बेटियों की चीख बिहार के अंतिम जन तक सबसे पहले पहुंची और उनकी सुरक्षा के लिए जो जवाबदेह नौकरशाह हैं, जो नेता हैं, उनका बयान बाद में आया। खैर, मुख्यमंत्री nitish kumar ने मुजफ्फरपुर कांड पर एक्शन लेना शुरू कर दिया है और कड़ा एक्शन लिया है और उन्होंने कह भी दिया है कि अब इस तरह का कोई भी बालिका केंद्र किसी भी एनजीओ को नहीं दिया जाएगा। सरकार खुद बालिका गृह केंद्र बनाएगी, सरकारी भवन में बालिका गृह केंद्र चलेगा, सरकारी नौकरशाह उसका संचालन करेंगे, यानी सरकार पूरी जवाबदेही लेगी। लेकिन सवाल ये उठता है कि अब तक ये जवाबदेही सरकार ने क्यों नहीं निभाई? केवल बिहार की बात नहीं है, पूरे देश पर देख लीजिए, एनजीओ को ही इस तरह के बालिका गृह चलाने के लिए दिए जाते हैं और हर जगह से ऐसी ही शिकायतें आ रही। देर आए दुरुस्त आए, अब आपने फैसला ले लिया है तो बहुत बड़ा फैसला है और आपके फैसले का स्वागत होना चाहिए कि अब बेटियां एनजीओ के सहारे नहीं रहेंगी, ऐसे एनजीओ के जो उनकी सुरक्षा के लिए खतरा बन गए हैं। स्त्री की सुरक्षा के लिए बिहार के आमजन से, बिहार की आधी आबादी से संवाद शुरू करने की मुख्यमंत्री की किसी इच्छा या राजनीतिक इच्छा शक्ति का इसे संकेत भी माना जा सकता है।
मुजफ्फरपुर कांड के लिए वो शर्मिंदा हैं, लेकिन उसके बाद से जो सरकारी एक्शन हो रहा है, उनके साथ ही सहयोगी प्रवक्ता जो बयान दे रहे हैं, उससे नहीं लगता है कि पार्टी, शासन, प्रशासन पर उनकी शर्मिंदगी का कोई असर दिख रहा है। क्या nitish kumar के नेतृत्व में जारी इन कार्रवाइयों और बयानों में पश्चाताप को प्रायश्चित में बदलने का किसी भी तरह का संकेत दिखता है या निहित है? यह सवाल भी उठेगा। जिस तरह से इस मामले को लेकर राजनीति शुरू हुई है, बेटियों की चीख उसमें गुम होती जा रही है। बच्चियों की सुरक्षा के पीछे और अपने विरोधियों को निपटाने की इसी बहाने जो व्यग्रता दिख रही है राजनीतिक दलों में, आरोप प्रत्यारोप का जो दौर चल रहा है, उससे बेटियों की सुरक्षा सुनिश्चित होना नहीं है, बल्कि इससे असली गुनाहगारों के बच निकलने का रास्ता साफ होगा। बिहार जगह है, लोकतंत्र में संवेदनशील और जागरूक होना जनता की अनिवार्य पहचान है, और जब जनता के ही अस्तित्व पर प्रश्न खड़े हों तब भला जनता चुप कैसे रहे। आधा अधूरा ही सही, स्त्री सम्मान और सुरक्षा के लिए अब भी जारी जन प्रतिरोध से यह बात एक बार फिर साबित हुई है कि बिहार के लोकतंत्र में जान है, और यह भी कि छात्र छात्राओं, युवक युवतियों का संघर्ष नेताओं से अछूता रहकर ज्यादा प्रभावी हो सकता है। ये वक्त राजनीतिक रोटियां सेकने का नहीं है। बेटियों की सुरक्षा और सम्मान के लिए सत्ता और समाज को संवेदनशील एवं जवाबदेह बनाने की नई राजनीति विकसित करने का है। दोस्तों, आज 15 अगस्त है। आप 15 अगस्त के दिन संकल्प लीजिए कि राजनीति से इतर, राजनीति से ऊपर हटकर अपनी बेटियों के मान सम्मान, आबरू को बचाने के लिए जन आंदोलन करेंगे। वो जन आंदोलन किसी को सत्ता में बिठाने के लिए नहीं होगा, किसी को सत्ता से हटाने के लिए नहीं होगा, बल्कि हमारी बेटियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए होगा। नमस्कार। आपको हमारा ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपका सहयोग और समर्थन बहुत मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। जय भारत, जय बिहार।